भाई किसान इस देश को ऑक्सीजन बांट रहा है, दवाइयां बांट रहा है, जाते हुए मजदूरों को खाना खिला रहा है। आज देश में सरकार फेल है, लेकिन देश को आज किसान चला रहा है। तो ये पूंजीवाद व्यवस्था को लाना चाहते हैं जिसके किसान खिलाफ है और इस देश की लड़ाई लड़ रहा है, तो वो आज किसान लड़ रहा है। देश को कहाँ लेके जा रहे हैं आप? आपने देश को गड्ढे में डाल दिया है, आज उस गड्ढे से निकालेगा तो किसान ही निकालेगा। लेकिन किसान यहाँ से वापस नहीं जाएगा, चाहे सात महीने लगे, चाहे सात साल लगे, चाहे सत्तर साल लगे।
आ, किसानों के किसानों द्वारा यह आरोप लगाया गया है कि उन पर बीजेपी और आरएसएस के कार्यकर्ताओं ने हमला किया। बताया गया कि किस तरह से वो लोग आए और उन पर आ, किसानों के जो मंच है जहां से ये लोग किसानों को संबोधित करते उसको आ, उस पर चढ़ने की कोशिश की गई, उसको तोड़ने की कोशिश की गई। तो हमारे साथ लोकदल के राज्य उत्तर प्रदेश राज्य प्रभारी प्रदीप हुड्डा जी हैं। मैं उनसे जानूंगी ये क्या मामला था, आ, जब वो आए तो क्या स्थिति यहाँ की। सर, the Mooknayak में आपका स्वागत है।
धन्यवाद बबीता जी, आप सभी को भी और सभी दर्शकों को नमस्कार।
सर, क्या मामला था, मतलब जब आप यहाँ आए तो क्या स्थिति बनी हुई थी उस वक्त की?
देखिए, आज ये गाजीपुर में भारतीय जनता पार्टी ने जो किया ये दूसरी बार किया है। 28 जनवरी को भी ऐसी ही घटना हुई थी जब किसान आंदोलन में हमारे नेता श्री टिकैत जी सरेंडर कर रहे थे। उस वक्त भी स्टेज पर भारतीय जनता पार्टी के गुंडों ने कब्जा करने की कोशिश की थी और सारे आंदोलन को ख़राब किया, जबकि हम कानून व्यवस्था का सम्मान करते हैं और कानून को पूरे आदर के साथ यहाँ हमारे साथ व्यवस्था में बने हुए हैं। लेकिन आज फिर तीन दिन से वो चल रहा है। हम शांतिपूर्वक बैठे थे, वो कह रहे कि उनके नेता का कोई आगमन था, उनका स्वागत है, तो लेकिन बबीता जी स्वागत करे वो हमारी स्टेज के ऊपर आके कैप्चर ना करें। और अगर उन्हें स्टेज पर आना ही है तो अपने झंडे छोड़ के आए, भारतीय जनता पार्टी छोड़ के आए, हम स्टेज पे स्वागत करेंगे उनका अगर वो किसान आंदोलन में आए। लेकिन ये नहीं कि किसानों को गालियां देते हुए, अपशब्द बोलते हुए, कभी खालिस्तानी आतंकवादी, पता नहीं क्या क्या शब्द वो हमारे लिए प्रयोग करते हैं, और इधर उन्होंने पत्थरबाजी भी की। लेकिन अब जब आंदोलन इस लेवल तक आ गया है तो किसान बर्दाश्त नहीं करेगा, किसान ईंट का जवाब पत्थर से देगा। किसान वहां काले झंडे लेकर रोष प्रदर्शन कर रहा था, दूसरी तरफ बीजेपी थी। पहली बात तो वो यहाँ आए ही क्यों, क्यों लाया गया उनको, तीन दिन से क्यों लाया जा रहा है? आप यहाँ नहीं, आप टीकरी बॉर्डर देखेंगे, वहाँ भी एक युवक ने आत्महत्या की, उसका नाम किसान आंदोलन के ऊपर लगाया जा रहा है। अब भारतीय जनता पार्टी स्टेज के साथ में लग के कुछ घटना करती है तो वो सीधा सीधा है बबीता जी, फिर वो किसान आंदोलन को बदनाम करने की साजिश है।
तो ऐसे में क्या पुलिस वहाँ नहीं मौजूद थी, या पुलिस थी तो क्या उन्होंने उनको रोकने की कोशिश नहीं की?
नहीं, पुलिस थी, पुलिस ने मुझे पहले का उस साइड का नहीं पता क्योंकि मैं इस तरफ था, तो उन्होंने पुलिस वहाँ खड़ी थी, रोका या क्यों नहीं रोका, भाई उनकी सरकार है, यहाँ योगी सरकार है, तो वो क्यों रोकेंगे। लेकिन जब उन्होंने इधर मूव किया तो हमने अपने लोगों को रोकने की कोशिश की, लोग रुके रहे, लेकिन लोगों ने काले झंडे दिखाए। लेकिन उधर से जब पत्थरबाजी शुरू हुई तो हमने भी जवाब दिया, हम उधर गए, वो जब आए इधर तो उनको रोकने के लिए सिर्फ और सिर्फ किसानों ने कोशिश की। किसानों ने कोई भी हिंसक कार्रवाई नहीं की, सिर्फ रोकने की कोशिश की। रोकने में अगर कुछ हिंसक कार्रवाई हुई है तो वो सिर्फ रोकने के लिए है, किसान इसके लिए बिल्कुल भी उत्तरदायी नहीं।
आ, ये आरोप लगे हैं कि किसानों की तरफ से तलवारें, एक तलवार मिली है पुलिस को, तो दावा किया जा रहा है कि वो किसानों की है, तो क्या हकीकत है इस बात में?
किसान तो यहाँ बैठा ही है, पहले से ही बैठा है, बहुत दिन हो गए, सात महीने हो गए हैं। आज वो यहाँ पर आए हैं तैयारी करके, तो तलवार भी लेके आए होंगे। शुरुआत भी जब कर रहे हैं, जिन्हें मैं कहूँगा भारतीय जनता पार्टी के वर्कर नहीं, ये पेड गुंडे हैं। अब जब पेड गुंडे ही आ रहे हैं तो उन्होंने तलवार भी लाए होंगे, अपनी गाड़ियाँ भी तोड़ी होंगी, कुछ ना कुछ वो अपना पक्ष रखेंगे, नहीं तो वो यहाँ आए ही क्यों? पहला सवाल ही ये उठता है, यहाँ किसान आंदोलन की स्टेज चल रही है, किसान आंदोलन में आप क्या करने आए हैं? अगर आपको स्वागत करना है, आप दो किलोमीटर आगे कर लीजिए, दो किलोमीटर उधर कर लीजिए, कहीं भी कर सकते हैं आप स्वागत, लेकिन किसान आंदोलन की स्टेज के पास आप बार-बार आ रहे हैं तो इस पे पूरा पूरा शक का प्रश्न चिन्ह उठता है।
ये कितने दिन से हो रहा है लगातार? मतलब आप कह रहे हैं कि ये बार बार आ रहे हैं, कितने दिन से ये लगातार आ रहे हैं?
ये पिछले एक हफ्ते में आज तीसरा तीसरी बार था, और पहली दो बार हमने भी कुछ नहीं किया, वो हमें फिर भी गालियां दे के चले गए, लेकिन किसान शांतिपूर्वक बैठा था। लेकिन जब आज उन्होंने दोबारा अट्ठाईस जनवरी वाली घटना दोहराने की कोशिश की, स्टेज को कैप्चर करने की कोशिश की, तो किसानों ने बिल्कुल रोका है। और आगे भी किसान अपनी स्टेज को कब्जाने नहीं देगा। स्टेज किसानों की है, आंदोलन शांतिपूर्वक है, और किसान जब तक नहीं जाएगा जब तक ये काले कानून वापस नहीं होंगे और एमएसपी की गारंटी नहीं मिलेगी।
आ, मेरा एक सवाल है, अभी हाल ही में टिकैत जी की एक फ़ोटो वायरल हुई थी जिसमें वो एसी कमरे में सो रहे थे, तो सोशल मीडिया पर एक ट्रेंड चला कि ये किसान नहीं है, किसान एसी में नहीं सो सकता, तो क्या आप इस पे क्या प्रतिक्रिया देंगे?
ये देखिए, बार बार भारतीय जनता पार्टी कहती है हम अच्छा विकास कर रहे हैं, ना वो शिक्षा व्यवस्था को सुधार पाई, ना वो स्वास्थ्य को। तो इसका जो मूल कारण आप देखेंगे, शिक्षा व्यवस्था में बचपन में बच्चे को दिखाया जाता है गरीब सा, फटे कपड़ों में झुर्रियाँ पड़ी हुई, वो किसान है, और दूसरी तरफ एक सूट बूट वाला दिखाएंगे, ये जेंटलमैन है।
तो एक मानसिकता बना दी गई है। क्या आप ये चाहते हैं कि किसान ऐसा हो, फटे हाल कपड़े हों, ये हों? अरे किसान जो आज दूध पिला रहा है, पूरे देश को पिला रहा है, और कल से आपको पहले ही बता देता हूँ आपके चैनल के माध्यम से, अमूल भी दो रुपये लीटर कल से दूध बढ़ा रहा है एक तारीख से। तो ये जो किसान का जो दूध आ रहा है, भैंस की कीमत एक लाख से ऊपर है। तो अगर एक भैंस जो कम से कम भी सस्ती से सस्ती कहीं लाख से ऊपर है, शायद उसी में कितने एसी आ जाएंगे आप लगा लीजिए। किसान संपन्न है, लेकिन बार बार ये पता नहीं कौन लोग हैं जो किसान को गरीब फटे हाल कपड़े वाला दिखाना चाहते हैं। भाई किसान इस देश को ऑक्सीजन बांट रहा है, दवाइयाँ बांट रहा है, जाते हुए मजदूरों को खाना खिला रहा है। आज देश में सरकार फेल है, लेकिन देश को आज किसान चला रहा है।
ऐसे में अमित शाह भी कहते हैं कि मैं किसान हूँ, तो मतलब आ, अगर किसान हैं तो क्या मतलब उनका क्या सीधा सीधा ये है कि मैं किसान हूँ, मेरी हालत देखिए, और उस तरह टिकैत जी हैं जो एसी में सो रहे हैं वो किसान नहीं है, उस पर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं तो उनको कहूँगा ही नहीं किसान, मोदी और शाह तो तानाशाह हैं, देश के तानाशाह हैं। अगर तानाशाह नहीं होते, डेमोक्रेटिक व्यवस्था में वो विश्वास रखते, तो इतनी बार मन की बात कही है उन्होंने, अस्सी के आसपास हो गई, शायद अठहत्तरवीं बार कही है। तो इतनी मन की बात कहने के, इतनी मन की बात सुननी भी चाहिए। नेता का कर्तव्य होता है कि लोगों की समस्याओं को सुने, उनको करे। वो नेता बनने आए हैं यहाँ भाई, या अगर किसी कंपनी के मैनेजर हैं तो बता दें, क्योंकि कंपनी के मैनेजर का काम होता है पॉलिसी बनाना, सिर्फ कंपनी के फायदे के लिए। नेता भारत के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री और सरकार का दायित्व होता है लोगों के विकास के लिए और लोगों की सुनते हुए लोगों की अच्छाई के लिए कार्य किए। आज भी बहुत से विषय ऐसे हैं जो विदेशों में लीगल है, हमारे यहाँ लीगल नहीं है। जैसे हम देखते हैं हमारे यहाँ शराब चलती है, वो लोगों का विषय है, उन्होंने कर दी। बहुत से राज्य ऐसे हैं जहाँ शराब इलीगल है, बिहार है, गुजरात है, तो वहाँ लोगों की मंशा है कि शराब नहीं चलनी चाहिए। तो लोगों का विषय देखा जाता है, बिजनेस नहीं। जो लोग चाहेंगे वही होगा, जो किसान बिल चाहेगा वही होगा। और आप क्या कर रहे हैं, कॉरपोरेट के हाथ में ताकत दे रहे हैं। आज आप सरसों का रेट देख लीजिए, सरसों का तेल तीन गुना हो गया है। हर घर की ज़रूरत है, हर गरीब के घर की ज़रूरत है। पेट्रोल डीजल सौ रुपये से ऊपर चला गया है। तो भाई आप ये किसको दे रहे हैं? जो काला कानून है वो तो आप खुद बता दिया। जो सरसों बिकी, किसान की सरसों तो पाँच हज़ार के आसपास बिकी है, आज सरसों का भाव आठ हज़ार जो किया है वो भंडारण के अधिनियम से किया है। उन्होंने भंडार कर लिया, उनके पास पैसा है। मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर बताना चाहूँगा, बार बार कहते हैं ये पंजाब हरियाणा उत्तर प्रदेश का आंदोलन है।
तो सबसे ज़्यादा गेहूं खाया जाता है, चाहे बर्गर कुछ भी बनाएंगे, गेहूं ज़रूरी है। हिंदुस्तान के अंदर जो गेहूं का प्रोडक्शन है, टोटल प्रोडक्शन ठंड में ही होता है, इन्हीं राज्यों में होता है, तो वो डेढ़ से दो लाख करोड़ मैक्सिमम है। और अडानी को अभी छः लाख करोड़ की बैंक गारंटी दी गई है, वो पैसा भी इस देश के नागरिकों का है, किसानों का है। वो छः लाख करोड़ से तीन साल का खरीद सकता है। अगर तीन साल का अनाज उसने खरीद लिया तो देश में लोग भुखमरी आ जाएगी, कहाँ से खाएंगे? ऐसे ही जैसे इन्होंने सरसों की कालाबाजारी की है, ऐसे ही गेहूं की कालाबाजारी करेंगे और वो कहीं बाहर मार्केट में नहीं बेचेंगे, वो लेके उसको जब देश में भुखमरी होगी तो हमारे सरकार के जो नुमाइंदा हैं प्रधानमंत्री जी, वो कहेंगे देश में भुखमरी आ गई, हमें खरीदना पड़ेगा गेहूं। इन्हीं से वो तीन गुना दामों पर गेहूं खरीदेंगे और वो किस पैसे से खरीदेंगे? लोगों के पैसे से। और कहाँ पहुंचाएंगे? पूंजीपतियों के पास। तो ये पूंजीवाद व्यवस्था को लाना चाहते हैं जिसके किसान खिलाफ है और इस देश की लड़ाई लड़ रहा है, तो वो आज किसान लड़ रहा है।
आ, उत्तर प्रदेश में अब चुनाव आने वाला है, उसको देखते हुए किसान अभी यहाँ बैठा हुआ है और इलेक्शन है, तो क्या उसका क्या आ, मतलब रीज़न है? क्या किसान वापस जाएगा? क्या सरकार आएंगी किसानों को मनाने? तो उस उस टाइम पे क्या किसान सोच के बैठेगा?
सरकार आए या ना आए, किसान इस बार बीजेपी और उसके सहयोगी दलों को हराएगा। हमारा मेन मकसद है बीजेपी को हराना। मैं भी लोकदल पार्टी से हूँ, प्रभारी भी हूँ, लेकिन मैं कभी ये नहीं कहूँगा मुझे वोट दें। इस बार वोट उसे दें जो किसान के साथ खड़ा है। आज सही मायनों में वही इस देश का नागरिक है जो किसान के साथ खड़ा है। जो किसान के साथ खड़ा है वो देश के साथ खड़ा है।
खोड़ी में दस हज़ार से ज़्यादा घरों का तोड़ने का नोटिस आ चुका है। वहाँ बीस सालों से लोग बाग रह रहे हैं, अपने बच्चों की उन्होंने शादी कर दी है। अब वो वहाँ पे अब हालात ये हो गए हैं कि लाठी चार्ज हुआ है वहाँ पे, कई टाइम पहले भी, कुछ टाइम पहले भी लाठी चार्ज हुआ था। तो ऐसे में क्या कहा जाता है कि वहाँ पे दिल्ली का बॉर्डर भी है, हरियाणा का बॉर्डर भी है। दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार है, हरियाणा की खट्टर सरकार है। तो क्या इनके पास कुछ ऐसा नहीं है कि वहाँ से जो लाखों लोग हैं उनका पुनर्वास किया जा सके या उनको उसी की ज़मीन पर रहने दिया जा सके? क्योंकि उनको तो सीधा नोटिस आ गया है कोर्ट से, तो उस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, अगर वो अरावली में आती है और रहने लायक जगह नहीं है तो वहाँ से बेशक मूव कर दे, कोई बात नहीं। लेकिन ये उन व्यक्तियों को देखना चाहिए था जिन्होंने वहाँ कॉलोनी बसाई, क्योंकि वो जो लोग रह रहे हैं उन्होंने वहाँ खरीदे हैं, उनकी मेहनत की कष्ट कमाई के पैसे वहाँ गए हैं। तो इसमें फिर वही बात आ गई जो मैंने कहा, पूंजीवाद व्यवस्था। जो पैसा कमा गए, खा गए, निकल गए, उनको तो सरकार छोड़ रही है और गरीब व्यक्ति को फिर से निकाल रही है। असली तलवार जहां चलनी चाहिए, जिनके ऊपर लटकनी चाहिए, वो उन लोगों पर जिन्होंने उनको वहां बसाया।
वो आए और गलत कार्य करके चले गए, उनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। जैसे आज यहाँ किसान को और हम कह रहे हैं, भाई आपकी नीरव मोदी पे क्या कार्रवाई है, आपकी विजय माल्या पे क्या है, वो इस देश का पैसा लेके भाग गया, आपने आराम से उनको पैसा दिया, सम्मान भी दिया, जब तक दिए शान से, आज भी वो शान से जी रहे हैं। लेकिन आप गरीब व्यक्ति को टारगेट कर लेते हैं। आज यहाँ किसान आंदोलन में किसान है, इसको आपने यहाँ टारगेट कर लिया। खोरी में वहाँ हमारे गुरनाम जी चढ़ूनी जी गए हैं तो वहाँ आपने लाठीचार्ज कर दिया। क्यों भाई, पुलिस की गरीब किसानों पे लाठीचार्ज है? पुलिस के पास वो लाठी नहीं है क्या जो नीरव मोदी और विजय माल्या के सिर पे पड़ सके? इनकी लाठी में वो ताकत नहीं है क्या? चाहे पानीपत में विरोध करना हो, खोरी में हो, किसानों के ऊपर आप तुरंत लाठीचार्ज कर देते हैं। क्यों भाई? वो इस देश के नागरिक हैं, आप उनको पुनर्वास कीजिए और उन लोगों पर कार्रवाई कीजिए। आज जो बार बार ये किसान को कहते हैं हम अच्छा कर रहे हैं, आज से चालीस साल ही कहूँ मैं, पचास कहूँ ज़्यादा से ज़्यादा, इस देश में खाने को अनाज नहीं था, देश में भुखमरी थी। किसान ने निर्णय लिया कि मैं फसल पैदा करूंगा और जहां पचास करोड़ के खाने के लिए नहीं था, आज किसान डेढ़ सौ करोड़ को खिला रहा है। तो ये किसान को अन्नदाता कहने की बजाय उन्हें खालिस्तानी कहते हैं, आतंकवादी कहते हैं। अरे आपको उनका सम्मान करना चाहिए। और वही व्यवस्था दोबारा से आप जो बात कहते हैं, गलत बात आप प्रचलित करते हैं, ये सरकारों ने ही की है। आज जो यूरिया और खाने में जो जहर ये बार बार बता रहे हैं, उसे कौन लेके आया था? भारत का किसान नहीं लेके आया, वो बाहर से आया था। और सरकार ने स्कीम निकाली थी, हम फ्री में देंगे, आप एक कट्टा लीजिए, दो कट्टा लीजिए। किसान मना करता था, नहीं डालता था। लेकिन सरकार ने जैसे अब ये काले कानून ले आए, सरकार ऐसे ही लेके आती है कि हम बनाएंगे, आप मानो हमारी बात, हम अच्छा ही कर रहे हैं। अरे आपने अच्छा ही अच्छा ही करते करते देश को कहाँ ले गए, कितनी बीमारियां ले आए हैं देश में। ये कोरोना और ये मास्क क्या क्या लगा दिया आपने, देश को कहाँ लेके जा रहे हैं आप। आपने देश को गड्ढे में डाल दिया है, आज उस गड्ढे से निकालेगा तो किसान ही निकालेगा।
मेरा आखिरी सवाल, सात महीने से ज़्यादा हो गया किसान आंदोलन को, अब आप सरकार को क्या कहना चाहेंगे?
सरकार से आज भी मैं हाथ जोड़कर विनती करता हूं, किसानों की बात मान ले, क्योंकि ये हमारी फसलों की और नस्लों की लड़ाई है। लेकिन किसान यहाँ से वापस नहीं जाएगा, चाहे सात महीने लगे, चाहे सात साल लगे, चाहे सत्तर साल लगे। आज यहाँ मैं बैठा हूँ, जिस तरह की किसान यहाँ शांतिपूर्वक कर रहा है और सरकार आंदोलन को खराब करने के लिए हिंसात्मक कर रही है, अगर कल को मैं यहाँ मर भी गया, शहीद हो गया, तो इसके बाद लड़ाई लड़ने के लिए मेरा बेटा आएगा। अगर सरकार ने उसे भी किया तो उसका बेटा आएगा, लेकिन किसान लड़ाई जारी रखेगा, क्योंकि ये इस देश की लड़ाई है और फसलों की और नस्लों की लड़ाई है। किसान ने इस देश को कभी से आबाद किया है, किसान इस देश को बर्बाद नहीं होने देगा, नहीं होने देगा, नहीं होने देगा।
मेरे साथ थे उत्तर प्रदेश के राज्य के लोकदल प्रभारी, जिन्होंने बताया कि सुबह किस तरह से बीजेपी कार्यकर्ताओं ने इन पर हमला किया, किस तरह से किसान आंदोलन को खंडित करने की कोशिश की गई। बबीता गौतम के साथ the Mooknayak.